तो दोस्तों अगर आप लोगों ने इस वीडियो का फ़र्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग जाकर चेक कर सकते हैं या फिर आप लोग सर्च भी कर सकते हैं tiger Shroff mimicry part one, आप लोगों को मिल जाएगी वीडियो। तो चलिए अब शुरू करते हैं इसका सेकंड पार्ट। टिशुम। मुझे लगता है कि आप लोगों को ये करना चाहिए, जिसके बगल वाले पड़ोसन में कितने सारी चीज़ें जो मैंने खुद से सीखी है, मैंने अपने आसपास से सीखी है और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि आप लोग ऑब्जर्व करना सीखो लोगों को। फोर्थ हमारा पॉइंट है, जब आप उनके डायलॉग को गुस्से में बोलोगे तो आप लोगों को लाउड बोलना है। अभी जैसे लाउड कैसे है मैं बताता हूँ आप लोगों को। अबे चुप, एक एक करके बोलो या रहने दो। देखो लड़की घर से भागी ना, अबे कोई पीटी उषा बननी तो भागी नहीं, जिस लड़के से प्यार करती थी उसी के साथ ही भागी होगी, अबे शादी करने भागी होगी यार। अगर उसे शादी की परमिशन देते तो वह भागती क्यों? खैर मैं आप लोगों को बताता हूँ। chotibacchi ho kya, समझ नहीं आता, साथ रहो, काज कुछ हो जाता तो। अरे chotibacchi ho kya, समझ नहीं आता, साथ रहो। क्या करते हो चौधरी साहब, आपने इस बेचारी को अकेला छोड़ दिया। अरे इतनी भीड़ है, पता नहीं कैसे कैसे आदमी। इसका हाथ जरा संभाल के रखिए, समझे?
ओके।
तो यह लाउड बोलना समझ में आ गया होगा आप लोगों को किस तरह से वो लाउड बोला उन्होंने। अब इसके इसी से रिलेटेड हमारा जो फिफ्थ पॉइंट है, जो लास्ट पॉइंट है, वो ये है कि जो आपकी जो मुंह से निकलने वाली जो एयर होती है उसको बाहर फेंक फेंक के बोलना है। फेंक फेंक के मतलब कुछ तरह की आवाज़ों में अंदर लाते हैं लेकिन इसमें बाहर फेंकना है। तो अरे chotibacchi ho kya, ये chotibacchi ho kya, तो वो ऐसे ना बाहर फेंकता है वो। अरे क्या करूँ यार, सबको आती नहीं, मेरी जाती नहीं। मैं बचपन में बहुत ऐसे ही करता था, सच बता रहा हूँ। मैं, मैं, मैं ना कॉमेडी करके बोलता था उसको, अच्छा क्या करूँ यार, अरे सबको आती नहीं, अरे मेरी जाती नहीं, अरे मेरी कुछ कान, मेरी मेरी बात को कोई सुन नहीं रहा यार, अरे ऐसा थोड़ी ना होता है यार, हाँ ऐसा थोड़ी ना होता है। <laughs> तो मैं बहुत ऐसे करता था, तब जाकर मेरे को ये mimicry आई है। वैसे मैंने ऐसे नहीं सीखा था कि मैं mimicry सीखना चाहता हूँ, मतलब इंजॉयमेंट के लिए यार। मेरा फेवरेट कैरेक्टर था बबलू का, मतलब heropanti टाइगर का बबलू, वो मेरा फेवरेट कैरेक्टर वो करता था बचपन में, तो मैं उसकी नकल करता रहता था। या सो एयर बाहर फेंकना है, मैंने बहुत सारी mimicry में पहले बताया भी आप लोगों को एयर बाहर कैसे फेंकते हैं, तो आप I hope कि आप लोगों को ये समझने में ज़्यादा मुश्किल नहीं होगी, समझ जाओगे यार, मेरे व्यूवर्स हो।
Yeah, boy.
सो अब बात करते हैं कुछ डायलॉग्स की। और डायलॉग वैसे मैंने बहुत सारे बोल दिए अब तक, और कौन सा डायलॉग बचा है यार अब?
I don't know.
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ।
पहले भी बोला था, अब भी बोल रहा हूँ, अभी तो मैंने स्टार्ट किया है।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
तो जब इस तरह के डायलॉग बोलते हैं ना वो, तो पहले भी बोला था, अब भी बोल रहा हूँ, अभी तो मैंने स्टार्ट किया है।
अरे सर क्या बात है।
तो वो ऐसा लगता है कि बिल्कुल विपरीत है वो, जैसे कि अभी choti bacchi ho kya, इससे तो बहुत ज़्यादा अलग ही है ये। तो ये समझिए आप लोग प्लीज़, दो तीन तरह की होती हैं टाइप्स एक mimicry के अंदर। जैसे तो आप लोगों को पता ही शाहरुख खान की mimicry में कैसे होती है। अम्मी जान कहती थी कोई धंधा छोटा नहीं होता, और हे यार क्या कर रहा है यार तू, हाँ क्या कर रहा है यार, हम्म, मेरी, मेरी समझ नहीं आ रहा है या। तो ये इस तरह के दो तीन तरह होती हैं एक mimicry में। अबे बबलू ढूंढने से नहीं, किस्मत से मिलता है। तो यार मेरे को तो बड़ा मज़ा आता है इसकी mimicry करने में। तो आप लोग को अगर दिल से सीखना है mimicry तो आप लोग बहुत आसानी से सीख सकते हो mimicry, बस समझने की ज़रूरत है। मैं ये कहूँगा कि आप लोग अगर मैं तेज़ बोल रहा हूँ थोड़ा सा, तो मतलब फास्ट बोल रहा हूँ, तो आप लोग एक काम कर सकते हैं कि इस वीडियो को आप लोग, अ, थोड़ा स्लो करके देख सकते हैं। आप यहाँ पर जाइए ऊपर वाले आइकन में, यहाँ पर आपको मिलेगा स्पीड स्लो करने का और तेज़ करने का ऑप्शन, तो वहाँ पर आप कर सकते हैं स्पीड स्लो, तो उससे आपको हो सकता है शायद आपको अच्छे से समझ में आए, तो एक बार में आप लोगों को शायद समझ में आ भी जाएगा अच्छे से। तो ये वीडियो यहाँ पर ख़त्म होती है दोस्तों, और डायलॉग अभी मुझे याद नहीं आ रहा है। अगर आप लोगों को कोई डायलॉग सुनना है tiger shroff ki awaz में या फिर किसी और का डायलॉग सुनना है tiger shroff ki awaz में, तो प्लीज़ comment कीजिए, तो मैं शॉर्ट वीडियो बनाकर उसको अपलोड कर दूंगा। आजकल शॉर्ट वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी चल रही है, तो अगर मेरी वो वीडियो चलेगी तो मेरे साथ साथ आपको भी क्रेडिट मिलेगा, तो प्लीज़ नीचे comment कीजिए, समझे क्या। <laughs> तो यार बस आज के लिए सिर्फ इतना ही, और उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी और ये mimicry आप लोगों को समझ में आई होगी, और नहीं भी आई तो कोई दिक्कत नहीं है, दो तीन बार इस वीडियो को देख सकते हैं, स्लो करके इस वीडियो को देख सकते हैं। एक एक चीज़ पहले आप ऐसा मत कीजिए कि लाइन से सब कुछ सीखना शुरू कीजिए, पहले दो तीन दिन पर्सनैलिटी पे ध्यान दीजिए सिर्फ, उसके बाद दो तीन दिन आवाज़ स्लो कैसे करना है, उसके बाद वर्ड्स कैसे चबाना है, उसके बाद लाउड कैसे बोलना है, उसकी दो दिन प्रैक्टिस कीजिए, फिर उसके बाद एयर बाहर कैसे निकलती है, और कुछ डायलॉग की प्रैक्टिस कीजिए दो दिन। तो ऐसे धीरे धीरे अगर करके सीखोगे ना तो बहुत आसानी से समझ में आ जाएगी आप लोगों को। हालांकि थोड़ा टाइम लगेगा, वो टाइम लगता ही है, लेकिन आप लोगों को आ जाएगी mimicry, मेरा आपसे वादा है। और सॉरी टू से कि बहुत ही कम वीडियो ला पा रहा हूँ मैं इस चैनल पे, मुझे बहुत दुख होता है। सब्सक्राइबर हैं उन सबको thank you बोलना बहुत ही छोटा वर्ड होगा यार। आप अब सब बहुत अच्छे हो, आप लोगों ने इतना मुझे सपोर्ट किया और यहाँ तक लेकर आए, तो उस सब के लिए बहुत बहुत धन्यवाद यार। मैं, मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता। डेढ़ सौ सब्सक्राइबर मैंने सोचा भी नहीं था दो साल पहले। दो साल पहले मैंने चैनल बनाया था, एक साल में मेरे सिर्फ तीन सौ सब्सक्राइबर हुए थे, और उसके अगले साल इतने सारे, तो उसके लिए दिल से thank you. And, uh, आप लोग प्लीज़ सपोर्ट कीजिए दोस्तों, गुस्सा मत हुआ कीजिए, क्योंकि मैं आपकी comment कभी-कभी पढ़ नहीं पाता हूँ या पढ़ने के बाद भी मैं वीडियो जल्दी नहीं ला पाता हूँ, तो उसके लिए मुझे बहुत खेद है। लेकिन आप लोगों को पता है कि मैं थोड़ा सा बिजी रहता हूँ, मेरे पास कुछ और भी काम है और Crazy Devdas channel चलाना पड़ता है, कभी-कभी INSTAGRAM पर काम करना पड़ता है, कभी-कभी आप अपनी बगल वाली पड़ोसन के लिए काम करना पड़ता है, कभी-कभी आप अपनी बगल वाली पड़ोसन के लिए काम करना पड़ता है, मतलब असली वाली नहीं, मेरे सीरीज़ के लिए।
क्या बोला तूने?
नहीं, झूठ बोल रहा है।
तो और कभी कभी ना दोस्तों पर्सनल काम भी आ जाते हैं और फिर उसके बाद मेरी भी लाइफ है, मुझे भी कुछ अपना कुछ सीखना है, कुछ देखना है, कुछ एंटरटेन होना है तो
कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का ये।
कुछ सीखना है, कुछ देखना है, कुछ एंटरटेन होना है तो तो उसके लिए भी मैं अपना थोड़ा टाइम निकालता हूँ।
अश्लील है ये लौंडा।
दोस्तों मुझे माफ़ कर देना, लेकिन वीडियो जल्दी जल्दी लाने की मैं पूरी कोशिश करूँगा। और एक और बात, अगर आप लोगों के लिए कोई सवाल आया मन में तो प्लीज़ आप लोग नीचे पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों के सवाल का जवाब नेक्स्ट वीडियो में देने की कोशिश करूँगा। आज के लिए सिर्फ इतना ही, उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड दिल से थैंक यू फॉर वॉचिंग।